केंदर सरकार पश्षिम बंगाल का विभाजन करना चाहती है इससे पश्षिम बंगाल का नाम बदल जाएगा और राज्य उत्तर और तक्षिम बंगाल की रूप में विभाजित हो जाएगा उत्तर बंगाल को यूटी यानी यूनियन टेरिटरी बनाया जाएगा इस बात की भनक लगते ही ममता बनर जी आपे से बाहर हो गई और बीजेपी पर आरोब लगाया कि वे पश्चिम बंगाल को बांटने की कोशिश कर रही है ममता बनर जी ने कहा कि BJP का एक वर्ग उत्तर बंगाल को केंदर शासित प्रदेश बनाने की कोशिश कर रहा है उन्होंने ये भी कहा कि वे राज्य में किसी भी फूट डालो और राज करो की नीती को जड़ नहीं जमाने देंगी ममता ने कहा कि वे किसके हित में बंगाल को विभाजित करने की कुशिश कर रही है यूटी का क्या मतलब है बनर जी ने कहा कि इसका मतलब लोगों के अधिकारों को छीनना है लेकिन मैं किसी को भी बंगाल को बांटने की इजासत नहीं दूँगी बीजेपी की राज्य इकाई ने ये कहते हुए जवाब दिया कि वे बंगाल को विभाजित करने के किसी भी कदम को स्विकार नहीं करती है और ममता बनर जी जिन वेचारों का जिक्र कर रही थी वे कुछ व्यक्तियों के हो सकते हैं पार्टी के जलपाई गुड़ी काई के नेताओं ने कहा कि इस मांग पर एक आभासी बैठक हुई और संसत के मांसुन सत्र में इस मुद्दे को उठाय जाएगा राज्य बीजेपी महासरशिव सायतन बासु ने कहा कि यह जूटी सूचना है हमने कभी किसी अलगाववादी भावना का समर्थन नहीं किया पर्ष्म बंगाल को गोर्खा लेंड जैसे आंदूलनों का सामना करना पड़ा है लेकिन हम अपने रुख पर अडिग हैं पार्टी ने इस तरह कि किसी भी मुद्दे पर कभी चर्चा नहीं की उन्होंने कहा कि अगर किसी व्यक्ति की कोई अलगाववादी महत्वक आंक्षा है तो वह इस पर टिपणी नहीं कर सकते राजी उपाध्यक्ष राजू बनर जी ने बसू के बयान का समर्थन करते हुए कहा कि तरणमूल कॉंग्रेस हमारी पार्टी को बदनाम करने की कोशिश कर रही है बीजेपी के जलपाईगुडी उपाध्यक्ष आलोक चक्रवर्ती ने अलकि स्विकार किया कि एक आभासी बैठक हुई थी जिसमें नेताओं ने भाग लिया चक्रवर्ती ने कहा कि यहां कुछ समय से ये मांग की विये मुख्यरूप से इस क्षित्र की उपेक्षा और विकास नहीं होने के कारण यही कारण है कि उत्तर बंगाल अलगावादी आंदुलनों का गड़ है एक राज्य का अंदुलन संभव नहीं है लेकिन केंद्रशासित प्रदेश बनाना संभव है इस मुद्दिक को संसद के मांथून सत्र में उठाया जाएगा आलांकि उन्होंने इस बात की पुष्टी या खंडन नहीं किया कि बीजेपी के दो सांसद वर्शुल मीटिंग का हिस्सा थे या नहीं वहीं ममता बनरजी ने कहा कि केंद्रशासित प्रदेश का क्या मतलब है इसका मतलब है लोगों के अधिकारों को चीनना बंगाल के सीम ने जलपाई गुड़ी बैठक के बारे में रिपोर्ट्स पर जोर देते हुए कहा कि केंद्रशासित प्रदेश कार्थ है दिल्ली की दया पर निर्भर रहना और सारी स्वतंतरता खो देना लेकिन मैं उत्तर बंगाल या बंगाल में किसी अन्य हिस्से को अपनी स्वतंतरता खोने और दिल्ली पर निर्भर होने की अनुमती नहीं दूँगी सीम ममता बनर जी ने कहा कि बीजेपी अपनी मर्जी से देश को बांटने की कोशिश कर रही है उन्होंने कहा कि ये गहने बांटने वाली रानी की तरह विवहार कर रही है अपने अपमान जनक शुनावी हार के बाद उन्हें शर्मानी चाहिए लेकिन इसके बजाए बेबंगाल को विवाजित करने की कोशिश कर रही है उन्होंने कहा कि उत्तर बंगाल और दक्षिन बंगाल के बीच अंतर कहा है ये सब एक पश्चिम बंगाल है मुख्यमंत्री ने कहा कि बंगाल को विवाजित करना आसान नहीं होगा उन्होंने कहा कि अली पुर्दवार और जल्पाई गुडी या कूछ बिहार या दारजलिंग को बांटना आसान नहीं है बीजेपी देश को बांटना चाहती है लेकिन मैं इसे रोकूंगी केंद्रे नेताओं का एक वर्ग इस प्रक्रिया में शामिल हो सकता है जिसमें स्थानिय बीजेपी नेताश शामिल है इसके बिना किसी में भी इस तरह का कदम उठाने की हिम्मत नहीं होती उन्होंने आगे कहा उत्तर बंगाल में बहुत काम किया गया शायद दक्षन बंगाल में उससे भी ज़्यादा कूच बिहार में एक नया पंचानन बर्मा विश्व विद्याले और साथ ही एक नया सचिवाले है रिपोर्ट नियूज ओफ इंडिया अश्यम बंगाल की सियासत में हलचल मचा कर राजेपाल जगदीप धनखड देर रात दिल्ली पहुँच गए और उन्होंने एक बार फिर राज्जे में हिंसा का मुद्दा उठाया उन्होंने कहा कि मैंने सियम ममता बनरजी को इस संबंध में पत्र लिखा था लेकिन शे महीने बीच जाने कि बावजूद कोई भी अधिकारी मंत्री या सियम घटना स्थल पर नहीं पहुँचे नहीं चाहिए इस धर्ती पर हिंसा के लिए कोई जगहन नहीं है रविंद्र नात्र टेगोर ने कहा था कि जहां मन भै से मुक्त हो और मस्तक सम्मान से उठा हो मैं जानता हूँ कि यहां किसी का भी मन भै से मुक्त नहीं है ममता सरकार ने गवर्नर के आरोपों को खारिश करते हुए कहा कि हिंसा को रोकने की कोशिश सही तरीके से की गई सरकार ने सवाल दागा कि गवर्नर एक समयधानिक पद पर बैठे है वो सीम को लिखी चिठी सारजनिक कैसे कर सकते है टीमसी का कहना है कि इस तरह का आचरण मर्यादा क्या नुकूल नहीं है राज्य के ग्रह विभाग ने एक के बाद एक कई ट्वीट्स किये और राज्यपाल द्वारा पत्र को सोशल मीडिया पर साचा किये जाने के कदम की आलोचना की और इसे तय नियमोकाव लंखन करार दिया ग्रह विभाग में ट्वीट कर कहा कि पश्चिम बंगाल सरकार ने ने राश्या के साथ ये पाया कि बंगाल के माननीय राज्यपाल ने उनके द्वारा राज्य की मख्यमंत्री को लेके पत्र को अचानक सार्वत ने किया और पत्र की सामगरी बास्तविक तत्यों के अनूप नहीं है संचार का ये तरीका सभी तय नियमोकाव लंखन है इसे लेकर राज्यपाल ने कहा कि मैंने सीएम से मामले को लेकर जानकारी देने को कहा था और पूछा था कि इस पर क्या कारवाई हुई है मैं ये जानकर सकते में हूँ कि राज्य के ग्रिह मंत्राले ने मेरे पत्र पर इस तरह की प्रतिक्रिया देना दुर्भा के पूर्ण है पुलिस और प्रशासन अपनी कानूनी सीमा को भूल चुके है इससे पहले राजिपाल ने दिल्ली रवाना होने से कुछ घंटे पहले पत्र लिखकर मुख्यमंत्री से उठाए गए मुद्दों पर जल्द बाचीत करने का अग्रह किया। के जानी दुश्मन बनी बीजेपी और टीमसी के बीच इस से खटास और जादा पढ़ गई है। बीरो रिपोर्ट नियूस अफ इंडिया सीम योगी ने एक तरफ तो राहुल गांधी की ऐसी तैस्विक कर दी और दूसरी तरफ ट्विटर के खिलाफ F.I.R. दरज करवा दी। इस मामले में आठ अन्यविक्तियों के खिलाफ भी मामला दरश किया गया है। योगी सरकार ने सोशल मीडिया प्लाट्वार्म पर आरूप लगाया कि उन्होंने जूटे दावे के साथ शेयर होती वीडियो पर कोई कारवाई नहीं की। जबकि आम तोर पर ट्विटर भामक खबरों को मैनिपलेटिट मीडिया कहता है लेकिन इस मामले में ऐसा नहीं किया गया। और ऐसा पहली बार हुआ कि यूपी सरकार ने ट्विटर के विरोध मुकदमा दर्श करवाया हो। सरकार की शिकायत का आधार यही है कि पुलिस द्वारा सच्चाई बताया जाने के बाद भी ट्विटर ने इस वीडियो पर मैनिपलेटिट मीडिया का टैग नहीं लगाया और भामक ट्वीट्स को बढ़ हवा मिलता रहा। इसके पहले उत्तर प्रदेश के घाजियाबाद में बजर्ग मुस्लिम विक्ति की पिटाई मामले में धार्मिक एंगल की बात को घाजियाबाद बुलिस द्वारा नकारे जाने के बावजूद राहुल गांधी ने इस पर श्रीराम का नाम लेकर ट्वीट किया इस ट्वी करूरता मानवता से कोसों दूर है और समाज वधर्म के दोनों ही के लिए शर्मनाग है इस ट्वीट पर बहुत लोगों की प्रतिक्रियाई वही मुख्यमंतरी योगी अधित्यनात में उनके इस ट्वीट का स्क्रीन शॉट शेर करते हुए कहा कि प्रभुश्री राम की पह करूर ने हसल में सूशल मीडिया पर हाल ही में एक वीडियो बारन हुई थी जिसमें एक मुस्लिम व्यक्ति ने चार अग्यात लोगों पर घाजियाबाद में सून सान पड़े एक मकान में ले जाकर उसे जैश्री राम का नारा लगाने के लिए मजबूर करने और पिटाई जिले के वरिष पुले सदिक्षक अमित पाछक ने कहा कि उत्तर प्रदिश में बुलन शहर के निवासी अब्दुल समद ने अपनी शिकायत में इस तरह के कोई आरोप नहीं लगाए हैं जैसा की वीडियो में लगाए गए उन्होंने बताया कि इस मामले में पुलिस परव वो एक अन्य वेक्ती के साथ मुख्य आरोपित परवेश गुरजर के घर पंथना गया था वहीं पर कलू, पोली, आरिफ, आदिल और मुशाहिद आ गए वहाँ पर बुजरु के साथ मारपीट शूरू कर दी गई अब्दुल समद तावीज बनाने का काम करता है आरोपितो सच्चिन पाइलट बड़िशान से जैपूर से दिल्ली आए थे, लेकिन दिल्ली आते ही उन्हें गांधी वाड़रा के खेल का सामना करना पड़ा, पाइलट से ना तो प्रियांका वाड़रा मिली और ना ही राहुल गांधी, वज़य यह है कि सच्चिन पाइलट की कमजोर नसका पता सब को चल गया है, इसलिए पाइलट अपने अरजी लेकर इस नेता से उस नेता के दरबार में महग हाजुरी लगा रही है, लेकिन उन्हें ठीक से सुनने वाला कोई नहीं है, हालात यह है कि राजस्थान के ताकतवर नेता सच्चिन पाइलट कॉंग्रेस चीछ बोल दिया है, और गहलोत ने साफ कह दिया कि अगली दो महीने तक वो किसी भी मीटिंग के लिए उपलब्द नहीं है, मतलब यह है कि गहलोत ने एक तरह से पाइलट को जता दिया कि दो महीनों बाद अपनी अरजी लेकर आएं, तब सुनवाई की जाएगी, सुत्रों का कह उसे पाइला कमान से मिलने के इंतजार में बैठी हैं, लेकिन आज तक उन्हें मिलने का समय नहीं मिला है, उधर सीएम अशोक गहलोत ने कोरोना का बहाना देकर अगले दो महीने तक किसी भी मीटिंग से दूर रहने का संदेश देकर साफ कर दिया है, कि फिलहाल कुछ नही इस बीच कॉंग्रेस नेता भवनलाल शर्मा ने कहा कि अशोक गहलोत राजिस्थान के मुख्य मंत्री हैं, वो मेरे नेता हैं और सचिन पाइलट को भी उने अपना नेता मानना पड़ेगा, वही संदीप यादव ने तो पाइलट कैम के विधायकों को गददार तक कह दिय और कहा कि पाटी से गददारी करने वालों की जगे हाई कमान को उन लोगों की बाते सुननी चाहिए। विधायक राजिंद्र गूढा ने कहा कि सरकार में बदलाव होना ही चाहिए। विधायक मुकेश भाकर और राकेश पारिक ने कहा कि हम नहीं होते तो सरकार कैसे बनती। सरकार को बचाने वाले भी हम ही हैं पार्टी के अनुस्ताशन में रहते हुए हम अपनी बात कहेंगे। सचिन पारिक के समर्थक विधायक मुकेश भाकर और राकेश पारिक ने नकली कॉंग्रिसी और गद्दार के आरूप पर पलटवार किया। हमें गद्दार कहने वालों को अपने निर्वाचन शेत्र में जाकर देखना चाहिए कि जनता इन्हें क्या कह रही है। हम तो जब से जनम लिये हैं तब से कॉंग्रिस पार्टी में ही हैं। दोनों विधायकों ने BSP से आय विधायक संधी प्यादव पर हमला बोला। Bureau Report, News of India कभी इश्क फरमाते हुए पकड़े गए अभिशेक मनु सिंधरी ने एक बरफिड ऐसी ओची हरकत कर डाली कि उन्हें न्यायधीशों की फटकार सुनने पड़ी। लेकिन यह सब सुनकर अभिशेक मनु सिंधरी को शर्म नहीं आई बलकि वे पूरी धिटाई के साथ मुस्कुर आती रहें। असल में वर्च्वल मीटिंग्स और कॉंफरेंस में भाग लेने वालों के पास यह ऑप्शन होता है कि वहां फुल रिस अप ना भी हूँ तो उनसे कोई सवाल करने नहीं आता। अचानक जमीन पर गिर गई। सिंधवी जो पहले से अभी लोगों को सफेद रंकी शर्ट में दिख रहे थे इस स्क्रीन के गिरने के बाद पता चला कि उन्होंने उपर बस शर्ट पहनी हुई थी जबकि नीचे वह बिना पैंट के सिर्फ शॉर्ट में थे। स्क्रीन के ग इस कान के साथ अपनी बातों को कहना जारी रखा। कोट सिंधवी के इस रवय को देख नाराज हुआ और इस तरह डेकुरम को बिगारने पर आपत्ती जाहिर की। वर्चुल कोट मीटिंग में सिर्फ शॉर्ट और शॉर्ट में दिख रहे थे। उन्होंने कोई ट्राउजर नहीं पहना हुआ था। सोशल मीडिया पर जैसे ही तस्वीरे वाइरल हुई लोगों ने इस बात पर गौर्ध करवाना शुरू कर दिया कि ये पहली बार नहीं ह जब सिर्फवी को बिन पैंट के देखा गया हो। पिछले साल राजीव धवन राजस्तान हाई कोट की ऑनलाइन हीरिंग में हुपका पीते दिखे थे। इसी तरह आली में जूही चावला ने जब कोट की कारवाही का लिंक ऑनलाइन शेर कर दिया था तो उनके फैंस ने ऑनलाइन जुड़कर गाना गुन-गुनाना कर दिया था ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस अफ इंडिया